Thank you very much. Shri Sukanta Majumdar ji.
आपने मुझे इस नए हाउस में और बहुत ही सुंदर हाउस में चंद्रयान पर बोलने के लिए मौका दिया। और एक जो चंद्रयान की सफलता है, ये सफलता हमारे देश के लिए एक अभूतपूर्व सफलता है। देखिए, किसी भी देश को जाना जाता है कि वो साइंस में कितना आगे है, इनोवेशन में क्या कितना आगे है। मोदी जी के नेतृत्व में हमारा देश साइंस और इनोवेशन के तरफ आगे बढ़ रहा है। कुछ लोग जो बोलते थे कि जो लोग मंदिर बनाते हैं उनको साइंस नहीं आता, मोदी जी ने प्रूव कर दिया जिनको मंदिर बनाना आता है वो चांद तक भी पहुंच सकता है, चांद तक हम जा सकते हैं। हाँ, ये अलग अलग बात है कि कुछ देशों के फ्लैग में चांद होता है और कुछ देशों का चांद में फ्लैग होता है। और भारतवर्ष उस देशों में, चार गिने चुने देशों में पहुंच गया जिन्होंने चांद में पहुंचा। और साउथ पोल, जिसे सबसे difficult, it is considered the difficult part of the moon, and India reach there, and ये हमारे लिए बहुत बड़ा उपलब्धि की बात है। मैं डेटा देख रहा था, हमारी सरकार की काम के वजह से इंडिया आज इकतालीस रैंक में है, इकतालीस रैंक में है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में, जो दो हज़ार पंद्रह में दो हज़ार पंद्रह में हम इक्यासी में थे जब कांग्रेस की सरकार छोड़ के गई थी। मोदी जी ने उसको इकतालीस तक ऊपर पहुंचाया है। आज हमारे साइंसदान, हमारे जो साइंटिस्ट हैं, मैं पहली बार पहले उनका शुक्रिया करना चाहूंगा। और सारे देशों के हर पार्ट्स का साइंटिस्ट इसमें पार्ट लिया। और जैसे शशि थरूर जी आज सुबह बोल रहे थे, छोटे छोटे institutions, whether it may be a engineering institution, whether it may be a small college in which some people studied physics, they have also contributed in this mission. Bengal की बात करें तो जो बंगाल का उत्तरी पार्ट है, नॉर्थ बंगाल, जिसे सबसे पिछड़ा समझा जाता है, उसी नॉर्थ बंगाल से अनुज नंदी, कौशिक नाग जलपाईगुड़ी से, उसके साथ साथ बाकी हिस्सों से सुजय दोलोई, अमरनाथ नंदी, साइंटिस्ट एस सरकेल, निरंजन कुमार और मुकुंद कुमार ठाकुर, ऐसे बहुत सारे जो हमारे युवा साइंटिस्ट हैं उन्होंने कंट्रीब्यूट किया। यहां तक कि मैं जिस कॉलेज में पढ़ाता था दो हज़ार दस टू थर्टीन, उसी कॉलेज का एक फिजिक्स का स्टूडेंट इस मिशन से जुड़ा हुआ है। तो भारत का ये अपना मिशन है जिसे मोदी जी ने हमेशा जो बोला है आत्मनिर्भर भारत, वो आत्मनिर्भर भारत के जो सपना मोदी जी का है, ये चंद्रयान उसका उसका एक जीता जागता सबूत है।
आज मोदी जी के नेतृत्व में पूरा देश जैसे आगे बढ़ रहा है, उसी हिसाब से हम साइंस में भी, इनोवेशन में भी आगे बढ़ रहा है, जो डेटा दिखाता है। उस दिन, जिस दिन रोवर ने तेईस अगस्त को चांद के सीने में हमारे देश का अशोक स्तंभ का जब चित्र बना दिया था, उस समय पूरा देश का सीना छप्पन इंच बन गया था। पूरा देशवासी छप्पन इंच का सीना लेके खड़ा हुआ था कि भारत भी कर सकता है, हम में भी काबिलियत है और हर एक में काबिलियत है। हमारे जो मित्र है, जो संस्कार और कुसंस्कार की बात कर रहे थे, सुपरस्टिशन की बात कर रहे थे, अधीरदा भी बात कर रहे थे कि हमारे प्रधानमंत्री जी बोले कि ये है गणेश जी का सिर है, प्लास्टिक सर्जरी का उदाहरण है। संस्कृति क्या डिफरेंस है ये हमें समझना है कि अधीरदा को याद आ जाता है कि प्रधानमंत्री गणेश जी को लेकर क्या बोले हैं, ये याद नहीं आता कि मोनिका बेसरा नाम की एक महिला का ट्यूमर किसी के हाथ देने से वो खत्म हो जाता है और उस महिला को सेंट घोषित किया जाता है, उनका नाम अधीरदा को याद नहीं आता। ये संस्कृति में डिफरेंस है। और ये चंद्रयान का जो सक्सेस है, ये हमारे साइंटिस्ट और जो हर जगह में काम कर रहे हैं और देश को आगे ले जाने के लिए इनको इंस्पिरेशन मिलेगा। आप जितना भी पढ़ ले, लिख ले, जब तक अपने ऊपर गर्व नहीं होगा आप देश के लिए कुछ अच्छा नहीं कर सकते, कुछ बड़ा नहीं कर सकते। कॉपी कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन साइंस में यूनिकनेस लाने के लिए पहली बात पहली बात कंक्लूड करता हूं सर कि पहली बात आपके अपने ऊपर, अपने सामर्थ्य के ऊपर आपको विश्वास होना चाहिए। और दो बात बोल के मैं खत्म करना चाहता हूं कि कभी हमारे जो मेडिसिनल साइंटिस्ट थे, मैं साइंटिस्ट ही बोलता हूं, उन लोगों को ऋषि बोला जाता था, उन्होंने एक मंत्र की रचना करी थी, आमंत्र अक्षरम नास्ति नास्ति मूलो मनौषधम अयोग्यो पुरुषो नास्ति जोजकस्तत्व दुर्लभ। अगर इसका मतलब निकाला जाए कि ऐसा कोई अक्षर नहीं है जिससे मंत्र नहीं बना सकता।
Excuse me, एक सेकंड मिनट।
Just
माननीय सदस्यगण, यदि सभा की सहमति हो तो सदन की कार्यवाही एक घंटे के लिए बढ़ा दी जाए। Thank you, thank you. हाँ,
for giving me the opportunity to conclude. तो इसका मंत्र का मतलब है कि हर अक्षर से मंत्र बन सकता है, हर आदमी में पोटेंशियल है, आपको जोजक ढूंढना है। तो इस नीति को सामने देखते हुए हमें आगे बढ़ना है। और उसी के साथ इस घटना के बाद सारे देश ने कॉन्ग्रेचुलेट किया, लेकिन सबसे अनोखा कॉन्ग्रेचुलेशन पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री की तरफ से आया। उन्होंने बताया कि राकेश रोशन चांद में गया था।
अब तब से मैं ढूंढ रहा हूं ऋतिक रोशन एक बार मिल जाए कि उनसे पूछ लूंगा कि राकेश रोशन जी कब चांद पे गए थे और उन्होंने चांद पे जाके कौन सा फिल्म का shooting किया था।
Thank you, thank you very much, thank you very much,
पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री, उनके दूसरे दिन उन्होंने इंदिरा गांधी जी को भेज दिया चांद पे, बोला इंदिरा गांधी चांद में गया था।
thank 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 you very much Shri Sushil Kumar Rinku ji.
अब कांग्रेस वाले अधीर दा बोलेंगे।
Thank you, thank you very much.
Sir, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਭਾਰਤੀ ਅੰਤਰਿਕਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ।